समस्याएँ आती हैं और समाधान भी साथ लाती हैं। प्राकृतिक रूप से मानव जाति के पीछे समस्याओं का जाल लगा रहता है, लेकिन हमारा कॉन्शियस माइंड ये कहता है कि हमें कैसे भी करके उससे पीछा छुड़ाना है और अपने विकास और प्रगति के पथ पे आगे बढ़ते रहना है। लेकिन कई बार जब हमारे पास ऑप्शंस होते हैं, जब हमें चुनाव करना पड़ता है, जब हमें किसी एक को चूज करना पड़ता है, तब ये जो है कंफ्यूज हो जाता है। फिर हम ये सोचने लगते हैं कि इधर जाएँ, इधर जाएँ, इधर जाएँ, बैठ जाएँ, और ऐसे में आपको कुछ फैक्ट्स को समझना चाहिए, कुछ डेटा एनालिसिस करना चाहिए और फाइनली फिर चुनाव करना चाहिए। आज कुछ इसी तरीके के विषय पे हम लोग बात करने वाले हैं और वो है BHU v/s AU, काशी विश्वविद्यालय और इलाहाबाद विश्वविद्यालय में कौन बच्चा किधर जाए तो उसका जीवन अच्छा हो सकता है। यहाँ पे इस कंपैरिजन का मतलब कतई ये नहीं है कि मैं ये बोलूंगा कि इलाहाबाद बेस्ट है, बीएचयू अच्छा नहीं है, या बीएचयू बेस्ट है, इलाहाबाद अच्छा नहीं है। दोनों ही विश्वविद्यालय हैं, दोनों ही सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, लेकिन फिर भी जैसे होता है कि हर किसी के लिए कोई बनाया गया है, उसी तरीके से बीएचयू किसके लिए बनाया गया है, इलाहाबाद किस लिए किसके लिए बनाया गया है, उस पर डिपेंड करता है कि बीएचयू अच्छा है या इलाहाबाद अच्छा है। हाँ, लेकिन ये है कि ये पता कैसे चलेगा कि हाँ हमारे लिए बीएचयू अच्छा है, हमारे लिए इलाहाबाद अच्छा है। तो फाइनली कुछ फैक्ट्स एनालिसिस किया जाएगा, जिसके बाद कहीं ना कहीं आप इस एक कंफ्यूजन से बाहर निकल पाओगे और एक चुनाव कर पाओगे कि हमें बीएचयू जाना है या हमें इलाहाबाद जाना है। तो फाइनली इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। आप देख रहे थे CUET PATHSHALA, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। ध्यान दीजिएगा, जब ऑफिशियल कट ऑफ आने लगेंगे तो आपको इसी चैनल पर देखने को मिलेगा। First round cut off, second round cut off, third round cut off, three, four, six, seven, eight, nine, ten, लगातार ऐसे वीडियोस जाएंगे। टाइम टू टाइम अपडेट दिया जाएगा, ऑफिशियल, अनऑफिशियल और एनालाइज वीडियोस दिया जाएगा। तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप ये समझो, ठीक है, स्टार्टिंग में आ जाते हैं, BHU v/s इलाहाबाद। काशी विश्वविद्यालय जो है वो उत्तर प्रदेश में बनारस जिला में स्थित है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रयागराज में है, इलाहाबाद में ही है, और दोनों ही अपने आप में बहुत ही ज्यादा फेमस है। बच्चों के चॉइसेस दोनों के लिए लगभग इक्वली है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय बीएचयू से ज्यादा पुराना है, उसके एल्यूमिनाई देश के हर एक हिस्से में ज्यादा कार्यरत हैं एज कंपेयर टू बीएचयू।
बीएचयू जो है वो जैसे शहर में है वो शहर है आध्यात्मिक, स्पिरिचुअल सिटी है। लेकिन जब हम इलाहाबाद की बात करते हैं तो इलाहाबाद भी कम नहीं है, इलाहाबाद भी संगम है तीन नदियों का, गंगा, यमुना, सरस्वती, और वहां पे भी आध्यात्म अपने लेवल पे है। कहा जाए इट मीन्स कि देखना हो कि हाँ दोनों में शहर से क्या कंपैरिजन कर सकते हैं, तो लगभग ऑलमोस्ट दोनों शहर बराबर हैं, धार्मिक रूप से भी और आधुनिकता में भी। दोनों ही शहर मॉडर्न है, दोनों ही शहर में इतने बेहतरीन विश्वविद्यालय हैं, तो चुनाव करना थोड़ा डिफिकल्ट है। लेकिन हाँ कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिसको हम लोग एनालाइज करें तो कहीं ना कहीं ये पॉइंट्स बाहर निकाल सकते हैं कि बीएचयू में जाएं कि इलाहाबाद जाएं और कौन जाए, बेसिकली ये भी इंपॉर्टेंट है। तो फाइनली आइए हम लोग डेटा फैक्ट्स की बात करें। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, सबसे पहला पॉइंट जो आपको यहाँ पे फोकस करना है on द basis of study, study environment. जाहिर सी बात है कि बीएचयू और इलाहाबाद दोनों में स्टडी में थोड़ा ना थोड़ा डिफरेंस होगा। अगर इस चीज को हम लोग जाने कैसे, वो है best platform social media. Social media पर आप देखते हो इलाहाबाद के लिए हमेशा कुछ ना कुछ पॉलिटिकल इश्यूज नजर आते हैं, धरना, प्रदर्शन, आगजनी, लड़ाई झगड़ा, पुलिस, लाठीचार्ज, इस तरीके की चीजें आप हमेशा देखोगे इलाहाबाद में ज्यादा ट्रेंडिंग है। और वहां के जो वीसीज होते हैं, जो टाइम टाइम वहां पे रखे जाते हैं, मैं किसी एक को नहीं बोलूंगा क्योंकि मेरा चार साल का एक्सपीरियंस है, हर, हर वीसी का लगभग वही कहानी है कि वो बच्चों के डिसीजंस को मानता नहीं है जनरली, वो अपना दादागिरी या अपनी मनमानी करने की कोशिश करते हैं। वो ये नहीं सोचते हैं कि इलाहाबाद के शिक्षा व्यवस्था में सुधार किया जाए। बहरहाल मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा ये है कि बेस्ट कौन है। तो स्टडी पर्पज में देखा जाए तो बीएचयू में धरने प्रदर्शन कम होते हैं, इलाहाबाद में ज्यादा होते हैं। लेकिन जब मैं इलाहाबाद के बच्चों से बात किया तो इलाहाबाद के बच्चों का कहना है कि जरूरी नहीं है कि जब धरना होता है तो उन्हें रूम से पकड़ के लाया जाता है, जिसकी चॉइस होती है वो जाके धरना करता है, जिसकी चॉइस नहीं होती है वो अपने रूम में, वो किसी कटरा के रूम में, वो किसी बेली वाले रोड के रूम पे अपने सेल्फ स्टडी में मन लगा सकता है। लेकिन फिर भी मैं इसके पहले एक वीडियो में बात किया था, इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट मैटर करता है। बीएचयू एक फेवरेबल, फेवरेबल इन्वायरमेंट देता है स्टडी के लिए, तो ऐसे में कहीं ना कहीं स्टडी पर्पज से देखा जाए तो वो यहाँ पे बीएचयू टॉप पे है। लेकिन हाँ अभी आगे बात करा जाएगा। फैसिलिटीज, फैसिलिटीज मतलब हो जाता है कि ऑन एक ग्राउंड लेवल पे जो विश्वविद्यालय होते हैं उनके अंदर कौन-कौन सी फैसिलिटी है जिससे कि एक छात्र अपना सर्वांगीण विकास कर सके, डायनामिक पर्सनालिटी को आगे ले जा सके। जरूरी है इस पे बात होनी चाहिए।
बीएचयू जो है उसमें अगर आप देखते हो तो उसमें स्विमिंग पूल है, जिम है, स्पोर्ट्स ग्राउंड है, स्पोर्ट्स की अलग पूरा डिपार्टमेंट है, योगा है, और साथ-साथ एक लास्ट स्लाइड पे आप देखोगे फ्री यूपीएससी की कोचिंग है। फैसिलिटीज में हर कुछ आएगा। यहाँ खुद का अपना एक हेल्थ सेंटर भी है। यहाँ पे अगर आपको एक मेजर इश्यूज है ना हो ऐसा हॉस्पिटल भी है। और ये सभी फैसिलिटीज बहुत स्मूथली वर्क करती हैं। मैं सच बताऊं तो पढ़ाई से ज्यादा बीएचयू फैसिलिटीज के लिए फेमस है। बीएचयू में ट्रीटमेंट को देखा जाए तो आए दिन यहाँ के बच्चों को उनके रिश्तेदार या उनके घर वाले फोन करके बोले रहते हैं कि बेटा नंबर लगा देना, हम फलानवा अंग से बीमारी से बीमार परेशान है और उसके इलाज के लिए हम लोग आ रहे हैं। तो बीएचयू फैसिलिटीज में भी टॉप पे है। और मैं बीएचयू के फैसिलिटीज को तो पूरे इंडिया के यूनिवर्सिटीज टॉप पे बोलूंगा। यहाँ का सबसे बड़ी फैसिलिटी जो है बीएचयू के लोगों को ध्यान से समझना चाहिए, और क्योंकि उसकी उपयोगिता जो मिसयूज करते हैं उस चीज को समझना चाहिए, और जो आप लोग आने वाले हो उस चीज को भी समझ, आपको भी समझना चाहिए, और वो है बीएचयू की लाइब्रेरी। अभी आपने हाल ही में मेरे ही चैनल पे एक वीडियो देखा होगा जिसमें मैं बताया था कि बीएचयू की लाइब्रेरी को फर्स्ट रैंक दिया गया है इन इंडिया, पूरे देश में, जहां पे लगभग हजार से ज्यादा लाइब्रेरी की काउंटिंग की गई थी और वहां पे बीएचयू की लाइब्रेरी को फर्स्ट रैंक दिया गया। मैं बीएचयू के लाइब्रेरी में पढ़ने वाले बच्चों के बहुत सारी रिपोर्टिंग करके चैनल पे डाला हुआ हूं। साथ ही साथ बीएचयू से पढ़ के फर्स्ट रैंक लाने वाले सीएपीएफ में सचिन भैया का इंटरव्यू लिया था, उन्होंने भी बोला कि उनका जो सिलेक्शन का सबसे बड़ा क्रेडिट है वो बीएचयू की लाइब्रेरी को जाता है। उसके बाद मैं यूपी गवर्नमेंट के टीचर में एक लोग का फर्स्ट रैंक आया था, आई थिंक राहुल नाम था भैया का, उनका भी मैंने टॉपर टॉक डाला है अपने ही चैनल पे। उन्होंने भी बोला कि मेरा जो क्रेडिट है वो जाता है महादेव को और दूसरा जाता है बीएचयू की लाइब्रेरी को। कहने का मतलब यह है कि बीएचयू की लाइब्रेरी यहाँ के प्रोफेसरों से भी ज्यादा बेनिफिशियल है। यहाँ के कितने भी बड़े फैसिलिटीज है उसमें सबसे ज्यादा अगर कोई बड़ी फैसिलिटीज है तो वो है बीएचयू की सेंट्रल लाइब्रेरी, चाहे साइबर हो चाहे सेंट्रल हो, दोनों में। अभी रात में मैं वीडियो बना रहा हूं, ऑलमोस्ट तीन बज रहा होगा, रात के तीन बज रहा है। मैं तीन बजे रात में अगर जाऊं बीएचयू, बगल में ही है, वहां पे बच्चे पढ़ते नजर आएंगे इतनी रात को। ये है बीएचयू के सेंट्रल लाइब्रेरी की खासियत, साइबर लाइब्रेरी की खासियत। उसके बाद हम लोग देखते हैं एक्स्ट्रा कोर्सेज। बीएचयू में और इलाहाबाद में आप जिस कोर्स में एडमिशन लेते हो उसके बाद भी उसी के साथ कुछ एक्स्ट्रा कोर्सेज कर सकते हो, जैसे डिप्लोमा, सर्टिफिकेट, योगा, जो कि लैंग्वेज, जो कि आपके curricular activities as a personality development में बहुत फायदा करता है। और मैं बता दूं कि इसमें भी बीएचयू टॉप में है, क्योंकि बीएचयू में बहुत सारे लगभग तीस से ज्यादा फॉरेन लैंग्वेज है जिसमें आप बीएचयू में पढ़ाई करते करते उनका डिप्लोमा कोर्स ले सकते हो।
साथ ही साथ यहाँ पे आप योगा का सर्टिफिकेट ले सकते हो, वो सर्टिफिकेट जो आपके जॉब में काम आएगा। यूपी गवर्नमेंट ने कहीं ना कहीं अनाउंस भी किया बहुत पहले कि वो आने वाले समय में योगा सर्टिफिकेट को कंपलसरी कर देगा, जो आप यहाँ पे कर सकते हो अपने ग्रेजुएशन के साथ, अपने पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ। हाँ, लेकिन ये सब चीजें आपको इलाहाबाद में भी मिल सकती है, कुछ नहीं मिलेंगी, कुछ मिलेंगी। जैसे फॉरेन लैंग्वेज जरूरी नहीं है कि सब इलाहाबाद में मिल जाए। एनसीसी, एनएसएस इलाहाबाद में मिलेगा, बीएचयू में भी मिलेगा। तो ये आपको जानना पड़ेगा कि ये फैसिलिटीज आपको लेनी है कि नहीं, क्योंकि ये डिपेंड करता है। हो सकता है कुछ अब सब जरूरी नहीं है ना सबको एनएसएस करना हो, सबको एनसीसी करना हो। अब मैं बीएचयू में पढ़ रहा हूं, मैंने बीएचयू के हर एक फैसिलिटी को यूटिलाइज किया, हर एक फैसिलिटीज को यूटिलाइज किया। खांसी आने पे मैंने कफ सिरप भी लिया है, बुखार आने पे पैरासीटामोल भी लिया है, और मैं यहां से एनसीसी भी किया हूं, और अपने मास्टर्स, अपने यूजी, हर एक कोर्स को कंप्लीट किया। कहने का सेंस ये है कि आप जिस भी विश्वविद्यालय में जाना, वहां की किसी भी फैसिलिटीज को छोड़ना नहीं। मैंने स्विमिंग पूल तक ज्वाइन किया था बीएचयू का, बहुत कम लोग ज्वाइन करते हैं, और गजब का दमदार स्विमिंग पूल है यहाँ का, मैं बता दे रहा हूं, मजा आ जाएगा, इतना खतरनाक बनाए हैं वो लोग। उसके बाद है यहाँ पे फूडिंग एंड लॉजिंग, यानी रूम का रेंट और खाने का जो खर्चा है। यहां पे इलाहाबाद टॉप हो जाएगा, क्योंकि इलाहाबाद की जो स्टूडेंट स्ट्रेंथ है वो पहले से ही थोड़ा सा ब्रॉड था, जिसकी वजह से वहां पे खाने का और रहने का जो, लेकिन ये जान जाना बस 19-20 का अंतर है, 15-20 का अंतर नहीं है। कहने का मतलब ये है कि अगर एक बच्चा यहाँ पे महीने का 6000 खत्म करता है रहने खाने में बीएचयू में, तो वो इलाहाबाद में 5000 करेगा, बस इतना ही अंतर आने वाला है, उससे ज्यादा नहीं आने वाला है। तो खाने और रूम के कंपैरिजन में इलाहाबाद थोड़ा सा आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल हो सकता है। उसके बाद कोचिंग, यहां भी इलाहाबाद आपसे आगे निकल जाएगा, इट मींस बीएचयू से, क्योंकि कोचिंग फैसिलिटीज चाहे वनडे एग्जाम का हो, चाहे यूपीएससी का हो, चाहे कोई टेक डिग्री का हो, चाहे कोई भी किसी भी कोर्स का हो, उसमें आपको इलाहाबाद में मिल सकता है, बीएचयू में नहीं मिल सकता है। इट मींस कि बीएचयू के शहर में नहीं मिलेगा, बनारस के शहर में नहीं मिलेगा, मिलेगा बस होल्डिंग बैनर्स मिलेंगे, वो अपने रजिस्ट्रेशन करा लेंगे, लेकिन पढ़ाने वाला उतना इन्वायरमेंट नहीं मिलेगा। यहाँ पे कोचिंग वनडे की भी मिलेंगी, लेकिन वो कोचिंग टिकी नहीं, बस अपना होम ब्रांच बना के अपना एक ब्रांच यहाँ छोड़ के चली गई, एडमिशन जीरो है। और मैं एक बात और बता दूं, बीएचयू बच्चे पढ़ना भी नहीं चाहते हैं, वो अपना सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं, इसीलिए वो लाइब्रेरी में ही पढ़ाई करते हैं। उनके लिए टीचर्स और ये कोचिंग्स मैटर नहीं करता है, वो सेल्फ स्टडी पे ज्यादा कॉन्फिडेंस रखते हैं, खुद पे ज्यादा कॉन्फिडेंस रखते हैं। तो जितनी फैसिलिटीज मैंने काउंट कराया उसमें दो फैसिलिटीज में जो इलाहाबाद है वो आगे निकल जाएगा। आप खुद कंपेयर करो कि BHU v/s AU कौन सा बेस्ट है आपके लिए। आगे भी हम लोग एक पॉइंट डिस्कस करते हैं, बहुत अच्छा पॉइंट लिखा है मैंने, और वो है फ्री यूपीएससी कोचिंग। यूपीएससी की कोचिंग के लिए बीएचयू में एक स्पेशल डिपार्टमेंट बनाया गया है, एक क्या डाइस बोलते हैं उसे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूपीएससी के लिए ये एक यहाँ पे बनाई गई है, जहाँ पे एसटी और एससी के बच्चे जो हैं वो फ्री कोचिंग ले सकते हैं। लेकिन ध्यान देना ये जनरल ओबीसी के लिए नहीं है, ये फैसिलिटीज कुछ पर्टिकुलर लोगों के लिए है और जिसका पहला बैच बीएचयू में भी पढ़ रहा है, पहला बैच पढ़ रहा है। वैसे जब भी मैं फैसिलिटीज की बात करता हूं, मेरे हिसाब से चाहे इलाहाबाद हो, चाहे बीएचयू हो या देश का कोई सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हो, जो आपके पास ग्राउंड है, जो आपके पास बाउंड्री है, बिल्डिंग्स है, तो आपको ऐसे फैसिलिटीज फिक्स नहीं करनी चाहिए कि इस पर्टिकुलर कैटेगरी के लिए बनाया जाएगा। ये चीजें ओपन होना चाहिए, ये सीधा सीधा पार्शियलिटी है एक तरीके से। और उतना ही नहीं, इस चीज को जितना फैला सको उतना फैलाना चाहिए, फिक्स नहीं करना चाहिए, लिमिट में करने की क्या जरूरत है। मैं तो यहाँ तक बोलता हूँ कि किसी डिपार्टमेंट में अगर बस पंद्रह सीटें हैं, भाई उस डिपार्टमेंट में इतने पैसे खर्च किए जा रहे हैं, बस पंद्रह लोग को क्यों पढ़ा रहे हो? जैसे बी एल एल बी, बस सत्तर लोग को पढ़ाओगे क्यों? आप उससे बढ़ा के दो सौ करो, ढाई सौ करो, ज्यादा लोग पढ़ेंगे, फायदा होगा। भाई उतने टीचर हैं ही, उतनी बिल्डिंगें हैं ही, उतने डेस्क हैं ही, तो क्यों नहीं आप सीटें बढ़ा देते हो? लेकिन पता नहीं क्या रीजन होता है। बेसिकली आज का जो वीडियो था वो था कि बीएचयू और एयू में क्या चूज करें। तो फाइनली कंक्लूजन ये है कि आप देख लो आपका घर नजदीक किससे है, क्योंकि ट्रांसपोर्ट का बार-बार चक्कर जो रहता है वो आपका नहीं रहेगा। ठीक है, आपको कोचिंग ज्वाइन करना है तो आप देखो कि इलाहाबाद में अवेलेबल है, लेकिन आपको लग रहा है कि नहीं हमें मास्टर्स करना है, हम बाद में रिसर्च करेंगे, देखो बीएचयू अच्छा है। आपको लग रहा है स्पोर्ट्स में करियर बनाना है तो देखो बीएचयू में भी है, इलाहाबाद में भी है, वहाँ बना सकते हो, यहाँ बना सकते हो। आपको लग रहा है किसी फॉरेन लैंग्वेज में आपको आगे अच्छा करना है तो आप देखो बीएचयू अच्छा है, या फॉरेन लैंग्वेज में जाना है तो आप JNU देखो सबसे बढ़िया है। तो कहने का मतलब ये है कि ये सभी पॉइंट्स पे आपको थोड़ा सा बैठ के तन्मयता के साथ विचार करना पड़ेगा। फाइनली आपके दिमाग से एक आवाज निकल के आएगी, भाई बीएचयू चल रहा है, भाई इलाहाबाद चल रहा है। एक लास्ट में जो पॉइंट छूट रहा है वो मैं डिस्कस करना चाहूँगा। बहुत सारे बच्चे स्टेटस लगाते हैं my dream university BHU, my dream university Allahabad. तो जो ड्रीम यूनिवर्सिटी का एक ख्वाब हमेशा लेके चलते हैं उनके लिए ये वीडियो जो है ना उतनी वैल्यू नहीं करेगा, क्योंकि उनके लिए पहले से माइंड में फिक्स है बीएचयू ही चलना है, इलाहाबाद ही चलना है। लेकिन उनके लिए एक सजेशन है कि आप अपने ड्रीम यूनिवर्सिटी को बस सपने में मत जीना, हकीकत करने का समय आ गया है, हकीकत में उसे कन्वर्ट करो। और जिस एम के साथ उस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के गेट के अंदर एंट्री लोगे, प्रवेश लोगे, उस एम को भूलना मत। ये मैं बार बार हर वीडियो में मेंशन कर रहा हूं। बाकी हमारे यहाँ 2024 के लिए कोर्स रन स्टार्ट कर रहा है, कोर्स रन कर रहा है। आप किसी को ज्वाइन कराना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में एक नंबर, उस पर व्हाट्सएप करके कोर्स ज्वाइन करा सकते हैं। मुस्कुराते रहे, बहुत सारी शुभकामनाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।